No, this is not your XUV700 facelift. ये एक कंप्लीटली नई गाड़ी है। हो सकता है डिजाइन में कुछ कुछ जगहों से आपको लगे कि ये तो XUV700 की जैसी लग रही है। जी हाँ, पर वो क्यों लग रही है उसके बारे में बात करेंगे, और क्यों Mahindra XEV 9S जो है उसका XUV700 से कोई लेना देना नहीं है उसके बारे में बात करेंगे आज के इस वीडियो में। ये Mahindra की पहली सेवन सीटर इलेक्ट्रिक SUV है जो कि आज भारत में लॉन्च हो गई है। प्राइसेस जो हैं यहाँ पे क्लियरली मेंशन हो जाएंगे, बट मोटे मोटे तौर पर ठीक ठाक एग्रेसिव प्राइस रखी है इन्होंने। स्पेशली अगर आप पैक टू वेरिएंट ले रहे हो तो उसकी ठीक प्राइस मुझे लगी है, पैक वन की भी ठीक लगी है प्राइसेस। बट ओवरऑल और क्या चीज़ें हैं इस गाड़ी में, क्या चीज़ें मुझे एक्चुअली अच्छी लगी, क्या चीज़ें नहीं लगी, उन सब चीज़ों की बात करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार, खमागड़ी देवी सज्जनों, मेरा नाम है विकास योगी, आप देख रहे हैं AutoYogi, और आज बात Mahindra XEV 9S की होगी। देखिए, वैसे मैं डिजाइन पे बहुत ज़्यादा गाना गाता नहीं हूँ, बट एक चीज़ समझ लीजिए, कुछ जगहों से ये XEV 9e जैसी लगती है। साइड प्रोफाइल अगर आप देखोगे तो XUV700 जैसी लगती है, पीछे से भी XUV700 जैसी लगती है, उसका इवॉल्व वर्जन आप बोल सकते हो। बट फ्रंट में क्योंकि XEV name plate use किया है, वो ब्रांड नेम इन्होंने यूज किया है, तो उसमें कुछ सिमिलैरिटीज देने की कोशिश की है जो कि फ्रंट में नजर आती है। क्योंकि XEV 9e technically इससे ज्यादा वाइड है, तो वो जो विड्थ देने के लिए जो डिजाइन चेंजेस इनको करने पड़ते हैं वो इन्होंने यहाँ पे कर दिए हैं। ये ब्रॉड एक सेक्शन सा इन्होंने बना दिया एलईडीज का। कुछ कुछ जगहों पे थोड़े शर्ट लाइंस वगैरह कंपैरेटिवली थोड़े से बेटर हो सकते थे, बट क्योंकि वो अलाइनमेंट वैसा करने की कोशिश की है कि भैया थोड़ी सी ब्रॉड लगे और ये पूरा का पूरा सेक्शन जो है उसको वैसा बनाया गया है, इस वजह से वो हल्का फुल्का आपको लगता है कि शायद थोड़ी सी बेटर लगती है XEV 9e जब आप इन पर्सन देखते हो। बट ओवरऑल XEV 9e के जैसा फ्रंट यहाँ पर देने की इन्होंने कोशिश की है। वही एडास लेवल टू, पांच रेडार सेंसर्स आपको मिलते हैं और विजन सेंसर मिलता है, वो सारे के सारी चीजें आपको यहाँ पर भी मिलती है अगर आप टॉप एंड वेरिएंट में जाते हो। इसके नीचे वाले वेरिएंट में क्या क्या मिलता है बताता हूँ। है। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये प्लेटफॉर्म क्या है? क्या ये XUV700 का इलेक्ट्रिफाइड वर्जन है या फिर ये कंप्लीटली नया प्लेटफॉर्म है? देखिए, अगर आप XEV या BE6 वाला जो प्लेटफॉर्म जानते हो, INGLO, जो कि इनका बॉर्न EV architecture है, एग्जैक्टली सेम प्लेटफॉर्म यूज किया है। व्हील बेस को हल्का फुल्का आगे पीछे किया है। XEV 9e से लगभग 12 या 13 mm जो है ये थोड़ी छोटी है, बट 12-13 mm आप समझ सकते हो कुछ भी नहीं होता, ना के बराबर होता है। और XUV700 से उतनी ही ये बड़ी है। मोटे मोटे तौर पर अच्छा खासा व्हील बेस आपको इस गाड़ी में भी मिलता है। और लंबा व्हील बेस क्यों दिया जाएगा? क्योंकि इसको सेवन सीटर बनाना था। क्या ये प्रॉपर सेवन सीटर बन पाई है? अंदर जाके देखेंगे, बट मोटे मोटे तौर पर साइड से वो जो अनकैनी रिजेम्बलेंस है XUV700 से वो आपको नजर आती है। टायर्स की अगर आप बात करोगे तो सभी वेरिएंट्स में आपको 18 इंच के व्हील्स मिलते हैं, 235 60 18 इंच है। सबसे नीचे वाला जो पैक वन अबव जो इन्होंने बोला है उसके अंदर ऑफकोर्स आपको वो एलॉय व्हील जैसे दिखने वाले व्हील कैप्स दिए जाएंगे। यहाँ पर आपको प्रॉपर्ली एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, पैक टू से आपको एलॉय व्हील्स मिलने लग जाते हैं। बट अच्छी बात है कि सभी के अंदर सेम साइज रखी है टायर्स की। अच्छी बात यह है जो स्पेयर व्हील है जो कि नीचे की साइड में लगाया गया है वहां पर भी आपको 18 इंच के व्हील्स मिल रहे हैं। चलती कैसे है, राइड क्वालिटी क्या बेहतर हुई है? XEV 9e जो है वो जब आप रोड पे लेकर जाते हो तो थोड़ी सी बाउंसी फील होती है, एक वो नोज डाइव इफेक्ट है, हल्का फुल्का हमेशा अनसेटलिंग सी लगती है, क्या इसमें भी है? ये ड्राइव इंप्रेशन जो बताएंगे जो कि दो दिन बाद आएगा, तो अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हो। वैसे मैं जनरली बोलता नहीं, बट आपको बोल दिया कि हाँ उसका डिटेल्ड ड्राइव वीडियो वो होगा, इसमें बाकी सब चीज़ों की बात होगी। And now the charging time, तो देखिए अच्छी बात यह है कि अगर आप पैक वन अबव लेते हो या पैक टू लेते हो, पैक टू अबव जिसका नाम दिया है, या पैक थ्री लेते हो, सब में 79 किलोवाट आवर battery pack भी मिल रहा है आपको, जो कि इनकी XEV 9e में भी मिलता है। और अच्छी बात है, अगर आप 79 किलोवाट आवर battery pack ले रहे हो तो मैक्सिमम चार्जिंग कैपेसिटी जो है 180 किलोवाट ये लोग बोलते हैं। हालांकि जब भी हमने XEV 9e चलाई है और उसको फास्ट चार्जर में भी लगाया है तो वो लगभग नब्बे सौ, नब्बे सौ मैक्सिमम लेती है, उसके ऊपर मैंने अभी तक देखा नहीं है। हालांकि सेटअप करें वन एटी किलोवाट के चार्जर्स, उसमें कभी लगा के देखेंगे तो पता पड़ जाएगा, बट मोटे मोटे तौर पर 180 किलोवाट अगर आपका चार्जिंग सपोर्ट करता है तो 10 टू 80 परसेंट जो है वो आपका काफ़ी फास्ट हो जाएगा, लगभग 20 से 25 मिनट आपको फुल चार्ज करने में लगेंगे। अगर आप इनका 7.2 किलोवाट वाला चार्जर लेते हो, क्योंकि जो भी प्राइसेस मैंने आपको बताई है ना वो बिना चार्जर के साथ में है, तो अगर आप वो लेते हो तो आपको पचास हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने हैं 7.2 किलोवाट वाला। और उससे अगर ये 79 किलोवाट आवर की बैटरी अगर आप चार्ज करोगे तो आप मोटे मोटे तौर पर लगभग 12 घंटे आपको लगेंगे। अगर 11.2 किलोवाट वाला है तो पचहत्तर हज़ार रुपये उसके एक्स्ट्रा लगेंगे हर वेरिएंट पे, और उससे अगर आप चार्ज करोगे 79 किलोवाट आवर की बैटरी तो लगभग साढ़े सात घंटे से आठ घंटा आपका लगेगा। अब क्योंकि ये इनकी फ्लैगशिप एसयूवी नहीं है, XEV name plate में XEV 9 ही है, इसलिए आपको ये टेल गेट ऐसे ओपन करना पड़ेगा, जो कि ठीक ठाक भारी यहाँ पे नजर आ रहा है। ये वाला जो स्पेस है एक्चुअली उन्होंने बताया नहीं है कि अगर सारी की सारी सीट्स अगर आप यूज़ कर रहे हो तो कितनी आपको मिलेगी जगह, बट ये हमारे कैमरा बैग्स हैं, ठीक ठाक बड़े ब्रॉड बैग्स हैं, अगर आप इनको रखना चाहो तो ये आपके दो आ जाएंगे, तो मतलब आपका कैबिन साइज एक बैग और एक छोटा बैग जो है वो यहाँ पे आ पाएगा। बट अगर आप इन सभी सीट्स को फोल्ड कर देते, मतलब पीछे वाली सीट को फोल्ड कर देते हो, जैसे कि मैंने अभी फोल्ड कर दिया है, तो लगभग 500 लीटर का स्पेस आपको मिल जाएगा। बट अगर ऐसा ही करना है तो आपके लिए XEV 9e already है, उसका कोई भी पैक आप ले सकते हो। सेवन सीटर लेना है, सेवन सीटर के जैसे यूज करना है तो फिर आपके लिए जगह थोड़ी सी कम हो जाती है, but 500 litre is what you will get अगर आप सारी सीट्स फोल्ड कर लेते हो। नाउ आप बताइए कि आपको XEV 9e ज़्यादा लुक्रेटिव डील लग रही है या फिर ये वाली लुक्रेटिव डील लग रही है, स्पेशली अगर आप पैक टू अबव या फिर पैक थ्री में जा रहे हो जिसकी प्राइस जो है थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है और XEV 9e से थोड़ी ओवरलैप हो जाती है। तो ये कहानी हो गई बूट की। बूट को करते हैं बंद और अब सीधे अंदर चलते हैं, लास्ट रो में चलते हैं, देखते हैं कि एक्चुअली जगह है या नहीं है अगर आगे लंबे लोग बैठे हैं। Alright, since it's a seven seater तो सेवन सीटर टेस्ट कर लेते हैं। गाड़ी वन टच डाउन हो गई है और जो ड्राइवर सीट है वो ललित के हिसाब से एडजस्टेड है। Lalit is about six feet. ये वाली जो सीट है वो भी ललित के हिसाब से एडजस्टेड है अगर पीछे कोई बैठा है तो, बट ही वाज कंफर्टेबल, आपको विजुअल्स में नजर आ रहा होगा। अभी इसको मैं कर लेता हूँ ऐसे ठीक है, यहाँ पे ये सबसे पीछे वाली पोजीशन में भी अगर है तो मेरे जैसा बंदा तो यहाँ पे बैठ सकता है। हाँ, थाई सपोर्ट एक इशू रहेगा और उतना नी अप पोजीशन नहीं है जितना मेरे को एक्चुअली थोड़ी सी लग रहा था कि थोड़ा और ज़्यादा नी अप होगा, क्योंकि मैं हल्का सा पाँव अपना स्ट्रेच कर सकता हूँ। लगभग पाँच आठ और मेरे जितना बंदा अगर कोई बैठ रहा है तो आराम से बैठ सकता है। छः फीट छः फीट और पाँच सात पाँच आठ का बंदा भी बैठ सकता है। Thigh support would be an issue. तो लगभग डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर की राइड, अगर इसकी राइड अच्छी होती है तो फिर आप कर सकते हो,
हम लोग कैप्टन सीट्स होती है ना तो यहाँ बीच में वो हल्का सा स्पेस आ जाता है। तो एटलीस्ट मैं अपना पैर वहाँ पे रख लेता।
पाँव रख सकते हो।
और एक दिक्कत और है सर इसमें ना रिक्लाइन का ऑप्शन पीछे दिया हुआ है सीट के। तो मैं एक्सेस ही नहीं कर सकता यहाँ से मतलब मैं रिक्लाइन कैसे करेंगे अपन दोनों?
यस,
हो रही है हो रही है एक स्टेप है।
हाँ नहीं, रिक्लाइन नहीं होती,
और एक स्टेप है।
ये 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 तुम सबसे रिक्लाइंड भी हो और ये कम रिक्लाइंड है।
हाँ।
ठीक है।
तो बट इसको एक्सेस करना टफ है लगेज के साथ।
हाँ मतलब एक्चुअली तीन स्टेप है। तो ये जैसे एक स्टेप ये हो गया ये देखो तीन स्टेप है।
हाँ तो वही प्रॉपर रिक्लाइन ही हो गई ना बेंचो और क्या।
हाँ मतलब प्रॉपरली रिक्लाइन टाइप तो हो रही है, but the only problem is like I said कि एक आदमी चाहिए अपन को गगन चौधरी के जैसा जो अपनी सीटों को रिक्लाइन कर दे, otherwise.
इनफैक्ट आप पकड़ के खींच भी नहीं सकते हो because उसको ऊपर से नीचे करना पड़ता है ना कि नीचे से ऊपर लेना पड़ता है।
और अगर बूट में कुछ रखा है तो फिर तो बहुत टफ हो जाएगा।
नहीं हो पाए।
Anyway, so this is the hall of the last row seat. Side के अंदर आपको एसी वेंट्स मिलते हैं। ललित की साइड में आपको ब्लोअर एडजस्ट करने का ऑप्शन भी मिलता है। I don't think dedicated आपके लिए एसी है। हेडरूम थोड़ा सा बेटर हो सकता है क्योंकि मेरे ही जैसे कि अब जैसे अगर मैं थोड़ा रिक्लाइन होकर बैठूंगा तो मेरा हेडरूम निकलेगा, बट मेरी नहीं यहाँ पे टच हो जाएगी। तो XUV700 से तो I don't know, थोड़ी सी मुझे बेटर लग रही है। प्रॉब्ली वो फ्लैट फ्लोर है या for whatever reasons, but this is what it is. अब मिडिल रो में आके आपको एक्चुअली बहुत ज़्यादा XEV 9e की याद आएगी क्योंकि एग्जैक्टली सेम सीट्स मुझे यहाँ पे नजर आ रही है, और होगी भी क्यों नहीं, प्लेटफॉर्म भी सेम है, कई सारी चीज़ें शेयर की, की जा सकती है और उसकी वजह से वो प्राइस भी ठीक ठाक अचीव की जा सकती है। तो यहाँ पर मैं अभी बैठा हूँ और ये काफ़ी आगे है सीट, वैसे इसको मैं और पीछे कर सकता हूँ। ये हो गई पीछे सीट, तो मैं और ज़्यादा कंफर्टेबली बैठ सकता हूँ। और ज़्यादा कंफर्ट में मुझे बैठना है तो मैं ये वाली जो सीट है इसको बॉस मोड यूज़ करते हुए आगे कर दूंगा, काफ़ी आगे चली जाती है एक्चुअली। और यहाँ पर आप वैसे ही XEV 9 की जैसे बहुत सारी जगह जो है वो एंजॉय कर सकते हो। सो दैट्स नाइस. सनशेड वगैरह जो है टॉप एंड वेरिएंट में आपको मिलता है, हालांकि लोअर वेरिएंट्स में भी थोड़ी बहुत चीज़ें देनी चाहिए थी, पैक टू में दे देते ये चीज़, पर उन्होंने नहीं दी है। फिर टॉप एंड वेरिएंट में भी कुछ कुछ फीचर, जैसे मैंने बोला कि वो पावर टेल गेट जो है वो एक्चुअली आप ऊपर दे सकते थे बट नहीं दिया है। अगर तीन लोग बैठ रहे हैं तो क्या तीन लोग आसानी से बैठ सकते हैं? एक्चुअली मेरे हिसाब से कोई दिक्कत यहाँ पे होनी नहीं चाहिए। इट्स जस्ट पीछे वाली जो सीट में जिनमें सेंटर आर्मरेस्ट आता है उसका जो बैक होता है, ठीक है, ये जो पोर्शन होता है वो काफ़ी स्टिफ होता है। ये जो पोर्शन है ये काफ़ी स्टिफ होता है, जिसलिए बीच में बैठने वाला थोड़ा सा अनकंफर्टेबल रहता है। तो बच्चा बैठेगा तो आई थिंक ठीक है, बच्चे को आप थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल कर भी सकते हो, ज़्यादा आप पैम्पर्ड नहीं करना है। बट पॉइंट ये है कि तीन लोग यहाँ पे बैठ जाएंगे। हेडरूम मेरे हिसाब से तो ठीक है क्योंकि मैं काफ़ी अपराइट बैठा हूँ, पर अगर आप ऐसे बैठोगे तो भी बैठ सकते हो। तीन लोग ईजिली बैठ जाएंगे। फ्लैट फ्लोर एडवांटेज जो है बॉर्न ईवी आर्किटेक्चर की वो आप यहाँ पे आपको मिल ही रही है। सब में थ्री पॉइंट सीट बेल्ट दिया गया है, सब में हेडरेस्ट दिया गया है।
which is nice. एक बड़ा सा आपको आर्मरेस्ट दिया गया है जो कि दो कप होल्डर्स आप रख सकते हो। सो ओवरऑल फील अच्छी है। अब कई लोग बोल सकते हैं कि ये जो कलर है इसको मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। अगर आप एक्चुअली उन इलाकों में रहते हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा मिट्टी धूल वगैरह है, which is half of India, तो फिर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, ज़्यादा केयरफुल रखना पड़ेगा। बट ये कलर सूदिंग लगता है आंखों में, वो एक अच्छी बात है। और similar to the XEV 9 यहाँ पर आपको 65 वॉट का आ, आपको एक यूएसबी पोर्ट दिया गया है और यहाँ पर आप चाहो तो दो डिस्प्लेज लगा सकते हो। और ये है इसकी फ्रंट सीट, अगेन काफ़ी सिमिलर फीलिंग XEV 9e में जो हमने देखा है वैसी बिल्कुल फील है। और क्यों नहीं हो, क्योंकि आपको XEV, XEV जो नेम प्लेट है उसी का सॉर्ट ऑफ एक्सटेंशन है, तो सिमिलर चीज़ें भी दे दोगे तो कोई दिक्कत नहीं होती। ट्रिपल स्क्रीन लेआउट जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। फिर यहाँ पर लेदरेट का फिनिश है, फॉल लेदर जिसको बोलते हैं, अच्छी फिनिशिंग है एक्चुअली इसकी, ओवरऑल पैकेजिंग काफ़ी अच्छी लग रही है। फिर टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट जो है वो आपको दे दिया गया है। Again this is smoother than your XUV700। तो हो सकता है जब XUV700 का facelift आए, which will actually share the electrical architecture with this car. That means उसमें भी ट्रिपल स्क्रीन लेआउट आपको मिलने लग जाएगा। जो प्लेटफॉर्म है ऑफकोर्स वो उसका आइस सपोर्टेड है, बट electronic architecture चेंज करने से ये सब चीज़ें जो हैं फास्ट आपको अगर स्क्रीन्स लगानी हो, ज़्यादा बेटर कनेक्टिविटी ऑप्शंस देने हो, तो वो चीज़ें मिल जाएंगी, बेटर बेटर चिपसेट लग जाएगा, तो ओवरऑल थोड़ी सी मॉडर्न कार बन जाएगी वो भी। और हो सकता है काफ़ी सारी चीज़ें इसके जैसी ही लगने लग जाए। और ऑफकोर्स यहाँ पर भी आपको इंडियंस का फेवरेट फीचर, बच्चे सुखाने की बड़ी मशीन मिलती है, पैनोरामिक सनरूफ है, बट आपको सुखाने नहीं है, ये मैं हमेशा बोलता हूँ। ओवरऑल परसीव्ड वैल्यू की अगर आप बात करोगे तो क्वालिटी की ठीक है, बट जैसे कुछ जगहों से ये फिनिशिंग अच्छी नहीं है। देखिए ये बिडिंग ऑलरेडी बाहर है और ये बहुत शार्प ऑब्जेक्ट है, गलती से अगर आपका हाथ लग गया तो आप हाथ काट लोगे। यहाँ से भी थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, तो शट लाइंस थोड़ी सी बेटर हो सकती थी एक्सटीरियर में भी और इंटीरियर में भी, but I hope they fix it. And before I end, इसका एक और फीचर, क्योंकि बॉर्न ईवी आर्किटेक्चर है, फ्रंक दिया गया है जो कि एक्चुअली काफ़ी यूजेबल है। 150 लीटर का फ्रंक है। और शायद मैंने आपको बताया था कि 18 इंच का स्पेयर व्हील मिलता है आपको, बट वो जो स्पेयर व्हील है वो एक्चुअली छोटे साइज का है, वो स्पेयर व्हील ही है। 18 इंच है रिम जो है, बट प्रोफाइल जो है उसका छोटा है, तो काइंड ऑफ इमरजेंसी में काम आने वाली चीज़ है। वो प्रॉपर रेगुलर जो टायर है वैसा नहीं है, और वो नीचे आता है, उसका पोजीशन आपको समझ में आ जाएगा फोटोज़ के अंदर। बट 150 लीटर का फ्रंक है, तो ओवरऑल स्पेस मैनेजमेंट अच्छा है। ये थोड़ी शर्ट लाइंस भी थोड़ी सी बेटर हो जाती तो मज़ा आ जाता। थोड़ा ऐसा लगता है कभी कभी बंद करने के बाद भी कि खुली हुई है गाड़ी। But this is the XEV 9S, जो कि मेरे को लगता है कि इन टर्म्स ऑफ फीचर्स जब पैक वन अबव की बात करते हो तो ठीक वैल्यू उन्होंने दे दी है। हो सकता है फ्यूचर में I don't know pack one भी आ जाए जो और ज़्यादा एग्रेसिवली प्राइस्ड हो, बट लुक्स लाइक जिन लोगों को सेवन सीटर चाहिए थी, XEV 9 ही पसंद है, अंदर से बहुत ज़्यादा पसंद है, बट सेवन सीटर भी चाहिए थी, उन लोगों के लिए एकदम परफेक्ट ये चीज़ हो सकती है। कुछ कुछ ग्लिचेस हैं जिनको फिक्स किया जा सकता है जैसे मैंने बोला, but other than that I think overall एक बढ़िया अटैम्प्ट है। क्या चलने में भी इन्होंने इंप्रूवमेंट किया है, उसके लिए आपको ड्राइव रिव्यू का वेट करना पड़ेगा। Thank you so much people for watching this video.